ICAI का एक और important announcement CA exam May June 23 student के लिए। तो ब्रेकिंग न्यूज आ रहा है CA exam May June 23 student के लिए। ये जो announcement है ICAI के द्वारा लेट नाइट में अपडेट किया गया है। जैसे ही अपडेट किया गया इसके बाद मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट कर दिया। मेरा पूरा कोशिश होता है जैसे ही कोई भी ऑफिशियल अपडेट आता है उसी टाइम वीडियो बना करके आप लोगों को अपडेट कर दूं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो में कौन कौन से टॉपिक पे बात करेंगे। ICAI का official announcement CA exam May June 23 student के लिए syllabus को लेकर के अपडेट है। और हाँ, एक और बात, जैसा थंबनेल और टाइटल में जो चीज़ लिखा हुआ है इसी टाइप से ऑफिशियल announcement में भी अपडेट किया गया है। CA foundation का एग्जाम जून 23 में दे रहे हो, CA intermediate का एग्जाम मई 23 में या CA final का एग्जाम मई 23 में दे रहे हो, प्लीज वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा और वीडियो के लास्ट में गिव अवे के बारे में भी अपडेट करना है। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना है, स्किप करके देखोगे तो आपके मन में बहुत सारा डाउट आ जाएगा। ऑफिशियल announcement देखने के लिए आपको ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा और जो भी अपडेट के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे सबका पीडीएफ मैं Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे शेयर करूंगा, तो आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा Chartered Studies का टेलीग्राम चैनल। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, जो भी स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, बिकॉज यूट्यूब एकमात्र ऐसा चैनल है जो सीए रिलेटेड आपको सबसे पहले अपडेट कर देता है। announcement देखने के लिए आपको ICAI के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। इसके बाद स्टूडेंट वाला सेक्शन पे क्लिक करना, ऊपर में इंपॉर्टेंट announcement लिखा है इस पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे देख सकते हो 18 जनवरी 2023 यानी कि आज के डेट का इंपॉर्टेंट announcement है। ये announcement लगभग आया था रात के 11 बजे। वीडियो बना करके अपलोड करते करते 19 जनवरी को आप लोग ये वीडियो देख रहे होंगे। CA foundation May June 23 intermediate final सारे स्टूडेंट के लिए अपडेट किया गया है। प्लीज वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, अदरवाइज आपके मन में बहुत सारा डाउट आ जाएगा। सबसे पहले ICAI ने अपडेट किया था 23 दिसंबर 2022 को applicable study material CA foundation intermediate and final से रिलेटेड मई जून 23 एग्जाम, जिसमें मैंने उस टाइम भी वीडियो बना करके बता दिया था कि आप लोगों का करंट कोर्स में ही एग्जाम हो रहा है CA foundation intermediate and final का। जो syllabus नवंबर दिसंबर 22 का था सेम syllabus रहेगा मई जून 23 एग्जाम का। हाँ, छोटा मोटा जो अपडेट होगा, अमेंड होगा, उसको आपको देखना पड़ेगा। साथ में आपको आरटीपी भी देखना पड़ेगा मई जून 23 एग्जाम का, चाहे फाउंडेशन का स्टूडेंट हो, इंटरमीडिएट या फाइनल का स्टूडेंट हो। इंटरमीडिएट का भी एग्जाम करंट कोर्स में ही हो रहा है और syllabus भी सेम रहेगा। नवंबर दिसंबर का जो syllabus है सेम syllabus रहेगा, बस छोटा मोटा जो अपडेट है उसको आपको देखना पड़ेगा। इसी तरीके से CA final का भी करंट कोर्स में ही एग्जाम हो रहा है, syllabus भी सेम रहेगा जो कि नवंबर दिसंबर के लिए था, बस छोटा मोटा जो इनके लिए भी अपडेट है आपको देखना पड़ेगा, जैसे कि आरटीपी छोटा मोटा जो अपडेट हो गया उसको। तो आप लोग को CA foundation intermediate final May June 23 का syllabus पता चल गया। अब ध्यान से बातें को सुनना, जो लोग सिंसियर स्टूडेंट होते एक एक मार्क्स के लिए फाइट करते हैं, आज का announcement उन स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और ये पीडीएफ एक बार फिर से मैं Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। अब बात कर लेते हैं आज के announcement के बारे में। यह है गाइडेंस नोट, क्या क्या अमेंड किया गया CA foundation intermediate final May June 23 exam से, इसके बारे में है।
तो आपको लॉ में थोड़ा सा देखना पड़ेगा और मैथ्स में देखना पड़ेगा। ये पीडीएफ CA foundation स्टूडेंट के बारे में सबसे पहले बात करें, ये पीडीएफ आप Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। मैथ्स के syllabus से ये चैप्टर को रिमूव कर दिया गया है CA foundation May June 23 exam से, पहले से भी रिमूव किया गया, एक बार फिर से ये अपडेट कर दिया गया है ICAI के द्वारा। अब बात कर लेते हैं CA intermediate May June 23 exam intermediate level पे न्यू कोर्स लिखा हुआ है। जैसे ही रात को announcement आया, एक स्टूडेंट मुझे पीडीएफ शेयर किया, बोला कि ये न्यू कोर्स का अपडेट है क्या, तो मुझे लगा एक बार फिर से आप लोगों को बता देना चाहिए। न्यू कोर्स का मतलब अभी जो करंट कोर्स चल रहा है इसी को न्यू कोर्स बोला जाता है। जैसे कि ओल्ड कोर्स बोलते थे CA foundation में सीपीटी को ओल्ड कोर्स बोलते थे, इसके बाद सीपीटी से CA foundation आया 2017 में। ओल्ड कोर्स में आईपीसी होता था, अभी जो करंट कोर्स जिसको न्यू कोर्स बोलते हैं वहां पे CA intermediate बोला जाता है। ओल्ड कोर्स CA final को बोला जाता है, अभी जो करंट कोर्स चल रहा है उसको CA final न्यू कोर्स बोला जाता है। तो आप लोग यहाँ पे न्यू कोर्स को देख करके प्लीज कंफ्यूज मत होइएगा। कुछ स्टूडेंट सीए न्यू कोर्स जो आने वाला है 2023 इसके बारे में समझ लेते, इसीलिए मैंने आपको अपडेट कर दिया। 2017 में न्यू कोर्स आया था, अब 2023 न्यू कोर्स के बारे में जो भी अपडेट आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले इन्फॉर्म कर देगा। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। आपके स्क्रीन पे CA intermediate का गाइडेंस नोट्स क्या क्या अमेंड किया गया है मई जून 23 एग्जाम से रिलेटेड, इसका पीडीएफ है। ये पीडीएफ आप लोग Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद CA final न्यू कोर्स यानी कि करंट कोर्स के बारे में बात किया गया है, इसका गाइडेंस नोट क्या क्या अमेंड किया गया मई जून 23 एग्जाम से रिलेटेड, इसका पीडीएफ आपके स्क्रीन पे शो कर रहा है। 19 पेज का ये पीडीएफ है, Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। देखो अभी सीए न्यू कोर्स के बारे में जो भी अपडेट आएगा उसके बारे में ये चैनल आपको सबसे पहले इन्फॉर्म कर देगा। एक और डाउट स्टूडेंट को आता रहता है, इसी वीडियो में क्लियर कर देते हैं। चाहे फाउंडेशन का स्टूडेंट हो, इंटरमीडिएट या फाइनल का स्टूडेंट, जब एसएसपी पोर्टल पे लॉगिन करते हैं तो सामने डैशबोर्ड पे स्टूडेंट फंक्शन पे क्लिक करके ओल्ड टू न्यू कन्वर्ट करने का ऑप्शन आ रहा होगा। कुछ स्टूडेंट पूछते रहते हैं क्या न्यू कोर्स आ गया, क्या क्या हमें कन्वर्ट करना चाहिए अभी क्या? तो आपके जानकारी के लिए बता दें, वो वही स्टूडेंट कन्वर्ट करेंगे जो सीपीटी के स्टूडेंट होंगे या सीए आईपीसीसी के स्टूडेंट होंगे या सीए फाइनल ओल्ड कोर्स के स्टूडेंट होंगे। वो लोग कन्वर्ट करके न्यू कोर्स यानी कि करंट कोर्स में ही एग्जाम देंगे। I know कि यहाँ पे थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है, बट मैंने कोशिश किया कि पूरा अच्छे से आप लोगों को समझा दे। बाकी सीए न्यू कोर्स 2023 इसके रिलेटेड जो भी अपडेट आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले इन्फॉर्म करेगा, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। और हाँ, ये पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा Chartered Studies के टेलीग्राम चैनल से। अब बात कर लेते हैं Chartered Studies के गिव अवे के बारे में। जो लोग इंटरेस्टेड हैं वही इसको देखें, अदरवाइज वीडियो को स्किप कर सकते हो। Chartered Studies ऑर्गेनाइज करे सारे C A, C S, C M A student के लिए, चाहे वो किसी भी लेवल में हो, उनके लिए गिव अवे। गिव अवे में कैसे पार्टिसिपेट करना, Chartered Studies के इंस्टाग्राम पे जाना है, ये पोस्ट मिलेगा, इस पोस्ट पे आपको कमेंट करना, अपने किसी भी दो या तीन फ्रेंड को टैग कर दीजिए, साथ में इंस्टा स्टोरी पे Chartered Studies को मेंशन कर दीजिए। रैंडम कमेंट पिकर से पांच स्टूडेंट को सिलेक्ट किया जाएगा, उनके घर पे डिलीवर कर दिया जाएगा। इसके लिए किसी भी स्टूडेंट से एक भी रुपया चार्ज नहीं किया जाएगा। तीन स्टूडेंट को Chartered Studies का हुडी मिलेगा, दो स्टूडेंट को Chartered Studies का टी शर्ट मिलेगा। गिव अवे का रिजल्ट 21 जनवरी 23 को आएगा। इंस्टाग्राम पे लाइव आकर के रैंडम कमेंट पिकर से रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। बाकी जो लोग पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो पार्टिसिपेट कर लीजिए, अदरवाइज चाहे तो स्किप कर दीजिए। ये इंटरमीडिएट नवंबर 23 स्टूडेंट के लिए संकल्प बैच स्टार्ट हो चुका है 5 जनवरी 2023 से। अगर आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो जल्द से जल्द लेकर के अनअकैडमी का अर्ली बैचेस में ज्वाइन कर लीजिए। अनअकैडमी पे warm up batch start हो चुका है CA intermediate नवंबर 23 स्टूडेंट के लिए ग्रुप 1, जो कि स्टार्ट हुआ है 5 जनवरी 2023 से। जो लोग मिस कर दिए इसको तो आप लोग को पता होगा अनअकैडमी पे आप लाइव भी देख सकते हो, साथ में रिकॉर्डेड लेक्चर भी यहाँ पे अवेलेबल होता है। Warm up batch लगभग 4 वीक का होगा, जिसमें आपको बताया जाएगा सिर्फ और सिर्फ CA intermediate का कैसे प्रिपरेशन करना। इस 4 वीक का यही ऑब्जेक्टिव रहेगा कि 60 से 80 मार्क्स कैसे आप ला सकते हो, इसके बारे में पूरा स्ट्रेटजी बताना। आप लोग को गाइड करेंगे CA Anshul Agarwal sir, CA Nishant sir और दीपिका मैम। जब तक आप लोगों का रिजल्ट नहीं आया है तब तक आप warm up batch जरूर ज्वाइन कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। आप जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप उतने मंथ का ले लीजिए सब्सक्रिप्शन और प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। कोड जरूर यूज करिएगा chartered studies 10 coupon code, आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट दे दिया जाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए।